नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग। दोस्तों, kolkata और rajsthaan के बीच में कल खेले गए मैच के बारे में हम आपको बताते हैं। कोलकाता ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ इक्यानवे रन बनाए, सात विकेट के नुकसान पर निर्धारित बीस ओवरों में। रन, रन रेट था नौ दशमलव पाँच पाँच का। और जवाब में राजस्थान ने एक सौ इकतीस रन बनाए नौ विकेट खो करके बीस ओवरों में, और साठ रनों से राजस्थान पीछे रह गई और हार का सामना करना पड़ा। दोस्तों, आइए बात करते हैं कोलकाता की टीम से किस खिलाड़ी ने कितने रन बनाए। तो शुभमन गिल ने छत्तीस रन चौबीस गेंदों पर, जिसमें चार छक जो है छक्के लगाए जीरो और चौके लगाए छः, और रन रेट था इस, उसके बाद में नीतीश राणा ने जो है जीरो रन बनाया, मतलब खाता भी नहीं खोल पाए। उसके बाद राहुल त्रिपाठी चौंतीस गेंदों पर उनतालीस रन और मॉर्गन ने शानदार पैंतीस गेंदों पर अड़सठ रन, दिनेश कार्तिक ने एक गेंद खेले और जीरो रन। उसके बाद रसल आए ग्यारह गेंदों पर पच्चीस रन, पैट कमिंस ने जो है ग्यारह गेंदें खेलकर पंद्रह रन बनाए और कमलेश नागरको ने एक गेंद पर एक रन। तो दोस्तों, इस तरह से जो है कोलकाता ने खेलते हुए एक सौ इक्यानवे रन टोटल बनाए। और उसके बाद में अब बात करते हैं राजस्थान की। तो राजस्थान की तरफ से रविंद्र उथप्पा दो गेंदों पर छः रन, बेन स्टोक्स ग्यारह गेंदों पर अट्ठारह रन, स्मिथ चार गेंदों पर चार रन, संजू सैमसन चार गेंदों पर एक रन, जॉस बटलर बाईस गेंदों पर पैंतीस रन और रियान पराग सात गेंदों पर जीरो, राहुल तेवतिया सत्ताईस गेंदों पर इकतीस रन, श्रेयस गोपाल तेईस गेंदों पर तेईस रन, जोफ्रा आर्चर ने नौ गेंदों पर छः रन, कार्तिक त्यागी दो गेंदों पर तीन गेंदों पर दो रन, वरुण आरोन ने आठ गेंदें खेल, खेली और जीरो रन बनाए। दोस्तों, कल के मैच में अगर हम बात करें तो सबसे अच्छे बॉलर रहे पैट कमिंस, जिन्होंने चार ओवरों में चौंतीस रन देकर के चार विकेट झटक लिए। तो इस तरीके की जो है कल गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों तरफ से हुई थी और जिसमें जो है कोलकाता विजयी रहा साठ रनों से। तो दोस्तों, ये थी कल के क्रिकेट मैच के आंखों देखा हाल। और अब हम लेते हैं आपसे विदा, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में मैच के ही टॉपिक पर। तो दीजिए आप अपने दोस्त अंकुर तिवारी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।